हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? बेटा आप, आज की वीडियो में हम लोग sexual reproduction in dicot root पढ़ेंगे। बेटा इससे पहले की क्लास में, इससे पहले की वीडियोस में हम लोगों ने इस, अ, डाइकॉट स्टेम में किस तरीके से Secondary Growth होती है, किस तरीके से डाइकॉट स्टेम अपनी गर्थ या विड्थ में बढ़ती है, अपनी चौड़ाई में बढ़ती है, ये हम लोगों ने पढ़ा। आज की वीडियो में हम लोग, हम लोग डाइकॉट रूट में किस तरीके से सेकेंडरी, अ, डाइकॉट रूट में किस तरीके से Secondary Growth होती है बेटा, वो हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, आप, आप लोगों को मैंने इससे पहले की क्लासेस में टीएस ऑफ डाइकोट रूट समझा रखा है, डिटेल में ट्रांसवर्स सेक्शन हम लोगों ने डाइकॉट रूट का पढ़ लिया है। तो सबसे पहले हम लोग उसी को देखते हैं और उससे फिर हम लोग ये समझते हैं कि आखिर किस तरीके से डाइकॉट रूट में Secondary Growth होती है। एक बात और क्लियर कर दूँ कि जो Secondary Growth है डाइकॉट रूट और मोनोकॉट, अ, डाइकॉट रूट और डाइकॉट स्टेम की काफी कुछ सिमिलर होती है। जो मेजर डिफरेंस होता है उसमें कैम्बियम रिंग का फॉर्मेशन होता है। याद करिए, मैंने आप लोगों को बताया था कि जब डाइकॉट स्टेम में हम लोग पढ़ रहे थे तो कैम्बियम रिंग वहाँ पर बेटा कैसे फॉर्म हो रही थी, इंट्राफेसिकुलर और इंटरफेसिकुलर कैम्बियम के मिलने से कैम्बियम रिंग का फॉर्मेशन हो रहा था। और यहाँ पर कैसे होगी देखिए आप लोग। तो सबसे पहले हम लोग टीएस, अ, आउटलाइन टीएस बनाते हैं जो डाइकॉट रूट का होता है। बेटा आपको पता है कि सबसे बाहर की तरफ क्या होती है, एपिब्लेमा होती है, है ना। रूट में हम लोग एपिडर्मिस को एपिब्लेमा कहते हैं। उसके बाद क्या होगी, कॉर्टेक्स होगी। ठीक है, उसके बाद बेटा कॉर्टेक्स होता है। उसके बाद क्या होगा, इंडोडर्मिस होगा, सिंगल लेयर्ड इंडोडर्मिस होता है, इंडोडर्मिस होती है। इंडोडर्मिस के बाद बेटा पेरीसाइकिल होती है, इंडोडर्मिस के बाद पेरीसाइकिल होती है। ठीक है, इंडोडर्मिस के बाद पेरीसाइकिल होती है। और उसके बाद क्या होता है, वैस्कुलर कैम्बियम, ये वैस्कुलर बंडल्स होते हैं, जाइलम और फ्लोएम होता है। बेटा आप लोग को ये बात पता है कि डाइकॉट रूट के केस में क्या होता है। रूट के केस में याद करो एक्सार्च कंडीशन पाई जाती है, यानी एक्सार्च कंडीशन होती है। और यहाँ पर पिथ कैसा होता है, वेल डेवलप्ड, बोलो भाई वेल डेवलप्ड नहीं होता है।
ठीक है बेटा, बात समझ में आ गई, ये मैंने बना दिया। अब उसके अलावा और क्या चीज होती है, उसके अलावा यहां पर फ्लोएम होती है, है ना, ये बंडल में फ्लोएम होती है, ये फ्लोएम है बेटा, ठीक है, ये फ्लोएम है। तो ये हो गया प्राइमरी फ्लोएम, ये है प्राइमरी फ्लोएम हो गया, बात समझ में? और ये क्या है, this is primary xylem, ये बेटा प्राइमरी जाइलम हो गया। अच्छा, एक चीज और याद करो, मैंने तुम लोग बताया था डाइकॉट रूट के स्ट्रक्चर में, आप लोग देखिए नोट्स आप लोगों ने बना लिया होगा, मैंने आप लोग बताया था बेटा कि फाइलम जो होता है यहां पर, सॉरी फ्लोएम, फ्लोएम जो होता है वो पैचेस में पाया जाता है, और फ्लोएम और जाइलम के बीच में, फ्लोएम और जाइलम, ये फ्लोएम है, this is xylem, phloem और जाइलम के बीच में कंजक्टिव पैरेन्काइमा पाए जा रहे हैं। याद आ रहा है कुछ? बोलो बेटा। कंजक्टिव पैरेन्काइमा पाए जाते हैं किसके किसके बीच में? फ्लोएम और जाइलम के बीच में। याद आ रहा है कुछ? ये जो कंजक्टिव पैरेन्काइमा है ये बनाएंगे क्या? ये कन्वर्ट होंगे, मेरिस्टेमेटिक होंगे और ये बनाएंगे कैम्बियम स्ट्रिप। बात समझ में? तो ये जो कंजक्टिव पैरेन्काइमा है वो क्या फॉर्म करेंगे यहां पर, वो क्या फॉर्म करेंगे बेटा? वो कैम्बियम स्ट्रिप का फॉर्मेशन करेंगे। देखिए मैं यहां लिख दे रहा हूं, ये है कंजक्टिव पैरेन्काइमा। अगर इसको और ज्यादा समझना चाहते हैं तो आप लोग पहले जो मैंने, अ, डाइकॉट रूट का टीएस पढ़ाया था बेटा, उसे फिर से आप लोग वीडियोस देख लीजिए तो और ज्यादा क्लियर आ जाएगा आप लोगों को समझ में। अब देखिए अब होगा क्या, किस तरीके से प-, कंजक्टिव पैरेन्काइमा बनाएगा वो देखते हैं हम लोग। सबसे बाहर की तरफ इपीब्लेमा, उसके बाद कॉर्टेक्स, उसके बाद बेटा इंडोडर्मिस, उसके बाद पेरिसाइकिल, ठीक है पेरिसाइकिल, और उसके बाद ये बेटा मैं बना रहा हूं प्रोटोजाइलम एंड मेटाजाइलम, यानी एक्सार्च कंडीशन पाई जाती है रूट्स में, ठीक है। और ये हो गया ये फ्लोएम के पैचेस, ठीक है। अच्छा, तो ये हो गई एपिब्लेबा, ये है कॉर्टेक्स, this is endodermis, और ये है बेटा पेरीसाइकिल। बात समझ में आ गई? ये पेरीसाइकिल है। और ये क्या है? ये प्राइमरी फ्लोएम है और ये बेटा प्राइमरी जाइलम है, ठीक है। अब होगा क्या, क्या मैंने बताया, जो कंजक्टिव पैरेन्काइमा है, जो बेटा कंजक्टिव पैरेन्काइमा है वो क्या बनाएंगे, वो बना देंगे कैम्बियम स्ट्रिप, है ना। ये जो कंजक्टिव पैरेन्काइमा यहां पाया जाएगा, यहां पाया जाएगा, यहां पाया जाएगा, यहां पाया जाएगा, तो ये इस तरीके से ऐसे, है ना, यहां बना लेगा। इसी तरीके से वो बेटा यहां पर भी बना लेगा, यहां पर भी बना लेगा और यहां पर भी बना लेगा, ठीक है। ये इस तरीके से बना लेगा। बात समझ में आई? ये इस तरीके से बेटा क्या बना लिया इसने, कैम्बियम स्ट्रिप का फॉर्मेशन हो गया। ये कैम्बियम स्ट्रिप है। एक बात मैं आपको बताऊं, यहां पर यानी डाइकॉट रूट में जो कैम्बियम रिंग जो होती है ना, कैम्बियम रिंग जो होती है वो दो वजहों से होती है। एक तो कंजेक्टिव पैरेन्काइमा बनाता है जिसे हम लोग कॉन्ज-, जिसे हम लोग कैम्बियम स्ट्रिप कहते हैं। लेकिन ये जो कैम्बियम स्ट्रिप होती है ये कंटिन्यूअस नहीं होती। तुम यहां देखो बेटा, यहां पर देखिए, यहां बीच में गैप हो रहा है ना, क्या ये वाला इससे कनेक्ट हो पा रहा है या ये वाला इससे कनेक्ट हो पा रहा है? नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि इस लाइन पे या यहां पर, यहां पर तो कहते कंजेक्टिव पैरेन्काइमा है नहीं, जहां पर कंजेक्टिव पैरेन्काइमा है वहां पर तो वो स्ट्रिप ऑफ कैम्बियम बन गई है, लेकिन अब यहां पर कैसे बनेगी? अब उसके लिए क्या होता है, ये जो पेरीसाइकिल है ना, पेरीसाइकिल जो प्रोटोजाइलम के पीछे है, तुम्हें पता है बेटा ये प्रोटोजाइलम है, है ना, और प्रोटोजाइलम के पीछे क्या है, प्रोटोजाइलम के पीछे पेरीसाइकिल है। वो पेरीसाइकिल क्या बनाएगी, फर्दर कैम्बियम बनाएगी, और उसकी वजह से क्या होगा, ये ऐसे फिर जुड़ जाएगा। उसके लिए मैं अब तीसरा स्ट्रक्चर दिखाऊंगा। बोलो बेटा यहां तक समझ में आया? अब आगे हम लोग स्ट्रक्चर देखते हैं। अब फिर से स्ट्रक्चर बनाते हैं हम लोग। ये हमारी है इपीब्लेमा हो गई, उसके बाद ये बेटा कॉर्टेक्स, फिर इंडोडर्मिस और फिर ये पेरीसाइकिल, ठीक है, ये पेरीसाइकिल।
और ये हो गया बेटा फ्लोएम। ठीक है, तो मैंने आपको क्या दिखाया था कि इस तरीके से कंजेक्टिव पैरेन्काइमा ऐसे बना देगा, बोलो बना दिएगा। अब फिर मैं उसके बाद मैंने क्या कहा कि ये जो पेरीसाइकिल है, ये पेरीसाइकिल है ना, ये पेरीसाइकिल है, ये पेरीसाइकिल जो है ये भी कैम्बियम बनाएगी, और बेटा इसकी वजह से क्या होगा, इस तरीके से ऐसे अटैच हो जाएगा, ऐसे क्या बनाएगा, ये क्रिसेंट शेप कैम्बियम का फॉर्मेशन करेगा, ऐसे। बात समझ में आ गई, बन गया ये। यानी आप यहां पर कह सकते हैं कि जो कैम्बियम रिंग है ना, जो ये जो कैम्बियम रिंग है ये असल में दो तरह के टिश्यूज से बनती है। ये जो कैम्बियम रिंग है, एक बेटा क्या होता है, एक होता है आपका कॉन्जेक्टिव पैरेन्काइमा से, ये जो कॉन्जेक्टिव पैरेन्काइमा से आपकी स्ट्रिप ऑफ कैम्बियम बनती है, स्ट्रिप ऑफ कैम्बियम बनती है कंजेक्टिव पैरेन्काइमा से, और दूसरी कैम्बियम बनती है, और वो कैम्बियम किससे बनती है, वो बनती है बेटा पेरीसाइकिल से। ठीक है, ये वाली किससे बनती है, ये कंजक्टिव पैरेन्काइमा से बनती है। ये बात याद रखना, तुम्हारे एनसीईआरटी में दिया है, 2019 में इससे मेडिकल में, ए, NEET में आपके क्वेश्चन भी आया था इसी से। और सबसे टिपिकल पोर्शन यही है कि आखिर कैम्बियम रिंग का फॉर्मेशन कैसे होता है, आपको समझ में आ गया होगा। कैम्बियम रिंग का फॉर्मेशन, एक तो ये वाला डायग्राम देखो, एक तो वो किससे बनेगा, एक तो बेटा वो कंजक्टिव पैरेन्काइमा से बनेगा, लेकिन मैंने आपसे कहा कि ये देखो बीच में गैप है, दिख रहा है गैप है, और ये गैप कैसे फिल होगा, यानी ये दोनों एक दूसरे से स्ट्रिप्स एक दूसरे से अटैच कैसे होंगी, कैसे पूरा रिंग का फॉर्मेशन होगा, तो वो बेटा कौन करता है, वो पेरिसाइकिल करता है। ठीक है, इसीलिए मैंने आपसे कहा कि कैम्बियम रिंग जो है वो कैम्बियम रिंग असल में दो कैम्बियम से मिलकर बनती है, एक तो कैम्बियम स्ट्रिप होती है जो कि आपके कंजक्टिव से बनती है, और दूसरी आपकी पेरिसाइकिल से बनती है। बोलो बेटा यहां तक मामला समझ में आया? ठीक है, इसमें भी यही चीज होगी, बाहर वाली एपिब्लेमा, उसके बाद कॉर्टेक्स, फिर इंडोडर्मिस, पेरिसाइकिल, ये सारी चीजें इसी तरीके से होंगी। ठीक है भाई, अब ये हो गई आपकी, ये, ये, ये हो गई कैम्बियम रिंग, कैम्बियम रिंग हो गई। ठीक है बेटा, ये कैम्बियम रिंग हो गई। अब होगा क्या, जाहिर सी बात है कैम्बियम है, और आपको ये बात पता है कि कैम्बियम जो होती है, जब इसमें जब Secondary Growth स्टार्ट होगा तो कैम्बियम क्या करती है, कैम्बियम अंदर की तरफ डिवाइड करेगी, बाहर की तरफ डिवाइड करेगी। याद करो मैं तुम लोग को डाइकॉट स्टेम में हम लोग डिटेल में पढ़ चुके हैं, यानी ये इधर की तरफ भी डिवाइड करेगी है ना, इधर की तरफ भी डिवाइड करेगी और इधर की तरफ भी डिवाइड करेगी, ये ऐसे इधर भी डिवाइड करेगी, इधर भी डिवाइड करेगी, इस तरीके से। बोलो भाई, समझ में आया बेटा? ये अंदर की तरफ भी डिवाइड करेगी, मतलब टुवर्ड्स पिथ वाले पोर्शन की तरफ भी डिवाइड करेगी और वो इधर भी डिवाइड करेगी। जब बेटा वो इधर डिवाइड करेगी इस तरफ, यानी यहां पर, ये देखो यहां पर, तो वो क्या बनाएगी? सेकेंडरी जाइलम बनाएगी। और जब वो इधर डिवाइड करेगी तो वो क्या बनाएगी? वो क्या बनाएगी बेटा? तब वो सेकेंडरी फ्लोएम बनाएगी। बोलिए बात समझ में आई कुछ? ठीक है, आगे चले देखते हैं हम लोग। अच्छा, जब बेटा ये सेकेंडरी जाइलम बनाएगी ना, जब ये सेकेंडरी जाइलम बनाएगी, अभी, अभी तक देखो ये किस, किस स्ट्रक्चर की है। अभी आप ये देखेंगे कि ये वेवी स्ट्रक्चर है, है ना, वेवी स्ट्रक्चर है, कैम्बियम का वेवी स्ट्रक्चर है। और उसके बाद क्या होगा, जब यहां पर, क्योंकि मैं आपको यहां बात पता है कि जो सेकेंडरी जाइलम होता है उसका डिवीजन ज्यादा होता है, उसमें डिवीजन ज्यादा होता है in comparison to secondary phloem. Secondary xylem में डिवीजन ज्यादा होता है in comparison to secondary phloem में। उसका एक रीजन तो बेटा क्या है, एक रीजन ये है कि जो डिवीजन, डिविजिबिलिटी जो होती है वो सेकेंडरी जाइलम में ज्यादा आसान होती है बनिस्बत की सेकेंडरी फ्लोएम में, एक रीजन। दूसरा रीजन ये होता है क्योंकि सेकेंड, अ, जो जाइलम है उसका मेन मैकेनिकल में इन्वॉल्व होता है, इसलिए उसकी अमाउंट ज्यादा होनी चाहिए, इसीलिए बेटा सेकेंडरी जाइलम ज्यादा बनता है। ठीक है, अब तुम ये खुद देखो, जब बेटा यहां पर सेकेंडरी, सॉरी, यहां पर या यहां पर या यहां पर या यहां पर जब सेकेंडरी जाइलम का फॉर्मेशन ज्यादा होगा तो सेकेंडरी फ्लो जाइलम क्या करेगा, अ, कै-, कैम्बियम पर प्रेशर लगाएगा, जिसकी वजह से कैम्बियम का स्ट्रक्चर क्या होगा, वेवी स्ट्रक्चर से कन्वर्ट होके सर्कुलर कैम्बियम बन जाएगा। ये याद रखना, ये सब सवाल आता है, है ना। डाइकॉट स्टेम में हमने पढ़ा कि वहां पर कैम्बियम का स्ट्रक्चर चेंज नहीं हो रहा था, लेकिन यहां पर चेंज हो रहा है। अब यही सवाल आएगा कि भाई वो, अ, वो किस, अ, डाइकॉट रूट में या मोनोकॉट रूट में या डाइकॉट स्टेम में या मोनोकॉट स्टेम में कहां पर जो कैम्बियम है वो अपना स्ट्रक्चर चेंज करता है, तो आपको पता होना चाहिए डाइकॉट रूट में करता है। क्यों करता है वो भी मैंने आपको बोल दिया कि बेटा जब यहां पर डिवीजन ज्यादा होगा, है ना, जब ये डिवीजन ज्यादा होगा तो जाहिर सी बात है यहां पे जगह है ही नहीं, तो ये क्या करेगा, वॉल पे प्रेशर लगाएगा ना। वॉल कौन है, कैम्बियम है, कैम्बियम पे प्रेशर लगाएगा, जिसकी वजह से कैम्बियम का स्ट्रक्चर कैसा हो जाएगा, सर्कुलर स्ट्रक्चर हो जाएगा, रिंग लाइक हो जाएगा। ठीक है, आगे चले, आगे देखते हैं बेटा।
देखो ये क्या है, एपिब्लेमा है, ये बेटा कॉर्टेक्स है, एपिब्लेमा कॉर्टेक्स है, फिर इंडोडर्मिस, उसके बाद पेरिसाइकिल, ठीक है, ये पेरिसाइकिल है। ये जो है, ये जो मैं थोड़ा सा डार्क कर रहा हूं, ये बेटा है आपका कैम्बियम रिंग है। कैम्बियम रिंग पहले कैसी थी, वेवी थी, वेवी स्ट्रक्चर की थी। अब ये because of the pressure of secondary xylem ये कैसी हो गई, सर्कुलर स्ट्रक्चर हो गया इसका, ठीक है। तो ये हो गया कैम्बियम रिंग। और कैम्बियम रिंग के बाहर क्या है, कैम्बियम रिंग के बाहर बेटा सेकेंडरी फ्लोएम है, ठीक है, सेकेंडरी फ्लोएम है। और इस तरीके से पैचेस में बेटा क्या पाया जा रहा है, ये क्या है, ये है प्राइमरी फ्लोएम, ये है प्राइमरी फ्लोएम। बात समझ में आ गई? ये बेटा प्राइमरी फ्लोएम है। और यहां पर क्या होगा, ठीक है, ये क्या है आपको पता है कि ये बेटा है प्राइमरी जाइलम है, ये प्राइमरी जाइलम है, और ये क्या है, ये है आपका सेकेंडरी जाइलम, ठीक है। अब जैसे जैसे दिन बीतता चला जाएगा, जैसे जैसे टाइम पास होता चला जाएगा, क्या होगा, ये सेकेंडरी जाइलम बढ़ता चला जाएगा। जब ये सेकेंडरी जाइलम बढ़ेगा बेटा, तो सेकेंडरी जाइलम क्या करेगा, इस कैम्बियम पे को बाहर की तरफ फेंकेगा, है ना, पेरिफेरी की तरफ फेंकेगा। याद करो तुम लोग, जब पेरिफेरी की तरफ फेंकेगा तो क्या होगा, ये सेकेंडरी फ्लोएम बाहर की तरफ जाएगा। सेकेंडरी फ्लोएम क्या करेगा, इंडोडर्मिस पर प्रेशर लगाएगा, कॉर्टेक्स पे लगाएगा, एपिब्लेमा पे लगाएगा। ये इस तरीके से पूरा प्रेशर होता है, क्योंकि मैं अभी आपको पढ़ाऊंगा कि जिस तरीके से याद करिए आप डाइकॉट स्टेम में हम लोगों ने पढ़ा था कि वहां पर वैस्कुलर कैम्बियम और कॉर्क कैम्बियम दोनों इन्वॉल्व होता है। सेम चीज यहां पर भी होगी, यहां पर भी बेटा इस तरीके से होता है, ठीक है। यहां तक स्ट्रक्चर समझ में आ गया। अब हम और बताते हैं कि जब और, ये तो एक साल की कंडीशन है, जब अगले साल कंडीशन होगी तो और ज्यादा रिंग का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट डायग्राम में ये है cambium ring, this is cambium ring. बेटा अभी कुछ लिखिए उखिएगा मत, मैं आप लोगों को सब नोट्स बनवा दूंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। ये कैम्बियम रिंग है, ठीक है, और इस कैम्बियम रिंग के अंदर क्या फॉर्म हो रहा है, देख बेटा ये क्या हो गया, ये आपका है, ये क्या है, ये सेकेंडरी जाइलम है, बात सुन भाई, ये सेकेंडरी जाइलम है, और उसके बाहर की तरफ क्या होगा, ये सेकेंडरी फ्लोएम है, ठीक है बेटा, ये सेकेंडरी फ्लोएम है। सेकेंडरी फ्लोएम के जस्ट बाहर की तरफ क्या होगा, पेरी साइकिल होगा। सेकेंडरी फ्लोएम के जस्ट बाहर की तरफ पेरी साइकिल है। अच्छा याद करो, मैंने तुम लोग को इससे पहले एक बात पढ़ाई थी, क्योंकि अभी इसको बताने से पहले वो बता दे रहा हूं। याद करो इससे पहले मैंने तुम लोग बताई थी कि कॉर्क कैम्बियम का फॉर्मेशन होता है, याद आ रहा है? जब मैं तुम लोग को स्टेम पढ़ा रहा था तो मैंने बताया था कॉर्क कैम्बियम का फॉर्मेशन होता है, और ये कॉर्क कैम्बियम क्यों बनती है, मैंने बताया था कि जैसे जैसे सेकेंडरी जाइलम का फॉर्मेशन ज्यादा होगा वो पेरिफेरी पे प्रेशर लगाएगा, यानी वो प्रेशर लगाएगा secondary phloem, secondary phloem pressure लगाएगा कॉर्टेक्स पे, और कॉर्टेक्स और एपिडर्मिस, जिसकी वजह से एपिडर्मिस और आउटर लेयर कॉर्टेक्स की बर्स्ट कर जाती है। याद आ रहा है? तो हाइपोडर्मिस क्या करता है, एक लेयर बना लेता है, किसकी, secondary cortex, secondary sorry cork cambium की एक लेयर बना लेता है। याद आ रहा है? सेम चीज बेटा यहां पर भी होती है।
यहां पर भी वही चीज होती है कि जब यह प्रेशर लगेगा ना, क्योंकि यहां से यहां तक क्या है, यहां से यहां तक यह सेकेंडरी कॉर्टेक्स है। अभी देखिए आप इससे पहले वाले डायग्राम में सेकेंडरी कॉर्टेक्स, वो सॉरी सॉरी सेकेंडरी जाइलम क्या था, उसकी, उसकी, उसकी थिकनेस कम थी, लेकिन जैसे जैसे ईयर बढ़ता चला जाएगा उसकी थिकनेस क्या है, ज्यादा होती चली जाएगी। ठीक है भाई, जाहिर सी बात है जब हम इसकी विड्थ को ही चौड़ा कर रहे हैं ना, बढ़ा रहे हैं, तो उसके अपने आप क्या होगा, बढ़ता चला जाएगा। और सिर्फ सेकेंडरी जाइलम नहीं बढ़ेगा, सेकेंडरी फ्लोएम भी बढ़ेगा। ठीक है, सेकेंडरी जाइलम में डिवीजन ज्यादा होता है, लेकिन सेकेंडरी फ्लोएम में उतना नहीं होता है जितना सेकेंडरी जाइलम में होगा, लेकिन आखिर डिवीजन उसमें तो हो रहा है ना, है ना। तो यहां पर भी क्या होगा, जब प्रेशर लगेगा तो सेकेंडरी फ्लोएम पे प्रेशर लगेगा, सेकेंडरी फ्लोएम पेरिसाइकिल पे प्रेशर लगेगा, और क्या होगा, वहां पर भी वही चीज होगा कि बर्स्ट कर जाएगा। अब उसको कैसे कवर किया जाएगा, कवर यहां पर पेरिसाइकिल जो होती है, यहां पर पेरिसाइकिल कॉर्क कैम्बियम का फॉर्मेशन करेगी। ये बात याद रखिएगा। अगर आप स्टेम की बात करेंगे तो वहां पर कॉर्क कैम्बियम का फॉर्मेशन कौन कर रहा था बेटा, वहां पर हाइपोडर्मिस कर रहा था, लेकिन यहां पर कौन करेगा, यहां पर पेरिसाइकिल करेगी। तो पेरिसाइकिल बेटा कॉर्क कैम्बियम का फॉर्मेशन करती है। उसके बाद आपको पता है कि कॉर्क कैम्बियम बाहर की तरफ भी डिवाइड करता है और ये क्या बनाता है, कॉर्क बनाता है, और ये अंदर की तरफ भी डिवाइड करती है और यहां क्या बनाती है, सेकेंडरी कॉर्टेक्स, यानी फिलम, फेलोजन और फेलो, ये फिलम, ये हो जाएगा फेलोजन, और ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फेलोडर्म। सेम चीज यहां पर भी होती है, सेम ये कंडीशन यहां पर भी होती है। अब पहले हम इसको जरा देखो, तो ये क्या हो गया, ये बेटा है सेकेंडरी जाइलम हो गया, ठीक, सेकेंडरी जाइलम हो गया। ये क्या है, प्राइमरी जाइलम हो गया, ये प्राइमरी जाइलम हो गया। ये जो मोटी सी मैंने रिंग दिखाई है ये क्या है, कैम्बियम रिंग हो गई, ठीक है, कैम्बियम रिंग। कैम्बियम रिंग के बाहर, यानी ये मैं ऐसे दिखाऊं, ये क्या है, this is secondary phloem है। और सेकेंडरी फ्लोएम में बहुत बारीक सा होता है क्या, कहीं कहीं प्राइमरी फ्लोएम के पैचेस होते हैं। ये क्या है, this is primary phloem. ये बेटा प्राइमरी फ्लोएम के पैचेस होंगे। और उसके बाद क्या है, ये है पेरीसाइकिल है, ठीक है, ये पेरीसाइकिल है, ठीक है। मैंने आपसे क्या कहा, पेरीसाइकिल क्या बनाएगी, कॉर्क कैम्बियम बनाएगी, और क्या कॉर्क कैम्बियम, फिर कॉर्क का फॉर्मेशन होगा और फेलोडर्म का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। अब हम इसको बना लेते हैं।
देखो सबसे बाहर वाली लेयर कौन सी हो जाएगी बेटा? फिल्म, उसके बाद फेलोजन, और सबसे लास्ट में फेलोडर्म हो जाएगी, है ना। और इन तीनों को मिला के हम लोग क्या कहेंगे? पेरीडर्म कहेंगे। बोलो बेटा, समझ में आ गया? बोलिए। काफी कुछ इसमें इसका जो स्ट्रक्चर है या डाइकॉट Secondary Growth जो है डाइकॉट रूट में आप पढ़े हैं तो आपको समझ में आएगा काफी कुछ वो सिमिलर है डाइकॉट स्टेम का। सिर्फ जो मेन डिफरेंस है वो क्या है? कैम्बियम का फॉर्मेशन। और बेटा मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोगों को कैम्बियम का फॉर्मेशन कैसे होता है ये बात आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। बोलो भाई, ठीक है, आगे चले। अब जो बात मैंने आप लोगों को समझाई है उसे आप लोग लिख लीजिए, अ, मैं नोट्स लिखवा देता हूं। देखिए सबसे पहली बात और सबसे इंपॉर्टेंट बात सबसे पहले कि डाइकॉट रूट में जो वैस्कुलर कैम्बियम है ये कंप्लीट सेकेंडरी इन ओरिजिन होती है। ये बात जरा इसको टिक करो, कंप्लीट सेकेंडरी इन ओरिजिन का क्या मतलब है? देखो याद करो तुम लोग डाइकॉट स्टेम की बात। डाइकॉट स्टेम में बेटा आप लोग याद करिए तो वहां पर क्या था कि इंट्राफैसिकुलर कैम्बियम था, जो, जो इंट्राफैसिकुलर कैम्बियम था वो शुरू से प्रेजेंट था प्लांट में। जब से प्लांट पैदा हुआ तब से उसमें इंट्राफैसिकुलर कैम्बियम प्रेजेंट था। हां, इंटरफैसिकुलर कैम्बियम बाद में बना था, यह बात सही है, लेकिन शुरू से यानी प्राइमरी कैम्बियम वहां मौजूद था, बाद में सेकेंडरी कैम्बियम आया, है ना। लेकिन अगर आप यहां देखिए तो क्या यहां पर अगर आप इस स्ट्रक्चर को देखिए, जो पहला वाला हमारा स्ट्रक्चर था, इस स्ट्रक्चर में आपको कहीं कैम्बियम दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। यानी जब ये प्लांट डाइकॉट रूट जब पैदा हुई उस वक्त उसके पास कैम्बियम जैसी कोई चीज थी ही नहीं। इसीलिए मैंने आपसे यहां पर बेटा ये बात कही है कि जो वैस्कुलर कैम्बियम जो होता है पूरा का पूरा सेकेंडरी ओरिजिन होता है रूट के केस में। सेकेंडरी ओरिजिन का मतलब आफ्टर बर्थ, बाद में बनता है, शुरू में नहीं रहता है। बात समझ में आई? आगे देखिए नेक्स्ट कौन सी इंपॉर्टेंट सेल होती है? The cell of conjunctive parenchyma between xylem and phloem become meristematic and form a strip of cambium, strip of vascular cambium. बेटा हम लोग बात कर चुके हैं, ठीक है। अब तो ये बन गया, लेकिन ये क्या बनती है? सिर्फ और सिर्फ ये स्ट्रिप बनती है ऐसे, ऐसे स्ट्रिप बनती है। अभी ये आपस में कनेक्ट नहीं है। इसे कनेक्ट कौन करता है? अब बेटा कनेक्ट करता है जो पेरिसाइकिल होती है वो कैम्बियम बनाती है, और वो कैम्बियम क्या होती है, इसको कनेक्ट करती है। The number of newly form crescent shape की होती है। क्रिसेंट मतलब जो आधा मून होता है ना, मैंने इससे पहले वाली क्लास में शायद तुम लोग समझाया था, आधा मून, सॉरी ऐसे नहीं, ऐसे आधा मून टाइप का जो स्ट्रक्चर होता है उसे क्रिसेंट शेप कहते हैं। The number of newly form crescent shape cambium strip is always equal to the number of phloem patches. ये याद रखना, ये स्ट्रक्चर देखो पहला, पहला वाला, जित मैंने अभी जो लाइन पढ़ी है उसमें क्या था कि जितना नंबर ऑफ पैचेस होगा, है ना, उतना ही क्या होगा, स्ट्रिप होंगी। देखो यहां पर एक बनेगी, यहां दूसरी, यहां तीसरी, यहां चौथी, यहां पर पैचेस भी कितने हैं, चार ही है, तो स्ट्रिप भी कितनी बनेगी, देखो एक दो तीन चार, चार बनेगी। बात समझ में आ गई? ठीक है। अब क्या होगा, अब होगा ये कि जो पेरिसाइकिल होगी, later on pericycle tissue above the protoxylem form a new cambium strip. जो बात मैं कैम्बियम स्ट्रिप का फॉर्मेशन करेंगी, देखो अब ये कैम ऐसे जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो ये जो हरी ग्रीन से मैंने दिखाया है वो क्या है, वो पेरिसाइकिल से बनी है, है ना, पेरिसाइकिल से। और ये जो रेड से मैंने दिखाया वो, वो बेटा कंजेक्टिव से बना है, कंजेक्टिव पैरेन्काइमा से बना है। बात समझ में, कंजेक्टिव पैरेन्काइमा से बना है, ठीक है। तो both strip of cambium join to form a complete and continuous wavy ring cambium. शुरू में कैसा स्ट्रक्चर होता है, वेवी रिंग होता है। शुरू में बेटा ये वेवी रिंग स्ट्रक्चर होता है इस तरीके से, और बाद में ये क्या हो जाता है, ये रिंग शेप होता है। क्यों ऐसा होता है, इसका रीजन भी मैंने बता दिया कि बेटा जब यहां पर, यहां पर सेकेंडरी जाइलम का फॉर्मेशन ज्यादा होगा तो सेकेंडरी जाइलम क्या करेगा, इस पर प्रेशर लगाएगा, जिसकी वजह से उसका स्ट्रक्चर वेवी से सर्कुलर में फिर बदल जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। Next, the activity of vascular cambium of root is same as activity of vascular cambium of stem. ठीक है, एक्सेप्ट कुछ फर्क होता है इसमें बेटा मेडुलरी रेज पाई जाती है, और यहां पर जो, अ, वैस्कुलर कैम्बियम के केस में देख, अ, सॉरी रूट के केस में देखेंगे तो यहां की जो, अ, अ, मेडुलरी रेज जो होती है ये ज्यादा प्रोमिनेंट होती है, है ना, ज्यादा प्रोमिनेंट होती है in comparison to ये है बेटा मेडुलरी रेज। यहाँ की जो मेडुलरी रेज होती है वो ज्यादा प्रोमिनेंट होती है, है ना, ज्यादा डेवलप होती है बनिस्बत की स्टेम के। अच्छा, मेडुलरी रेज का फंक्शन क्या होता है आपको पता है कि ये रेडियल कंडक्शन करता है। Next, in dicot root cork cambium develop from pericycle which show activity similar to dicot stem. मैंने आप लोग बता दिया कॉर्क कैम्बियम का जो फॉर्मेशन होगा वो कौन करेगा, वो बेटा पेरिसाइकिल ही करेगा, ठीक है। और नेक्स्ट लास्ट पॉइंट इसमें क्या है, एनुअल रिंग एब्सेंट होगी, है ना, क्योंकि मैंने आप लोगों को पिछली क्लास में जब हम लोग, अ, स्प्रिंग, अ, वुड और ऑटम वुड पढ़ रहे थे तो वहां बेटा हम लोगों ने बहुत डिटेल में आप लोग आपको बताया था कि किस किस कंडीशन में एनुअल रिंग का फॉर्मेशन होता। मैंने बताया था कि एनुअल रिंग का फॉर्मेशन वहीं होगा जहां पर कंट्रास्ट सीजनल एक्टिविटी होती है, लेकिन रूट में क्योंकि सीजनल कॉन्ट्रैक्शन या सीजनल, अ, कॉन्ट्रैक्ट या वेरिएशन बहुत ज्यादा नहीं देखा जाता है रूट के केस में, इसीलिए वहां पर बेटा annual ring growth, uh, secondary growth तो होगी लेकिन एनुअल रिंग का फॉर्मेशन नहीं होता है। नेक्स्ट, लेंटिसल्स जो है वो भी डाइकॉट रूट में प्रेजेंट होती है। डाइकॉट कुछ जैसे रोजेसी फैमिली जो होती है उसमें रोजेसी के कुछ मेंबर्स ऐसे होते हैं जिनमें पॉलीडर्म पाया जाता है। ये एक तरह की प्रोटेक्टिव लेयर होती है जो हमारे डाइकॉट रूट में या कुछ अंडरग्राउंड स्टेम में पाई जाती है। ये इसे बेटा हम लोग, अ, पॉलीडर्म कहते हैं। ये एक तरह की प्रोटेक्टिव लेयर होती है, ये डेड होती है क्योंकि और इसमें सुबेरिन पाया जाता है, सुबेराइज्ड लेयर होती है ये, और ये इसे बेटा हम लोग पॉलीडर्म कहते हैं। तो यहां तक आप लोगों को इंपॉर्टेंट था और ये हमारा कंप्लीट हो गया anatomy of flowering plant chapter. ठीक है बेटा, हमने इस चैप्टर को बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट किया है। अब आपकी जिम्मेदारी है कि पूरा नोट्स कंप्लीट करिए, पूरे चैप्टर को याद करिए, इसको बार-बार याद करिए, लिख-लिख के याद करिए, और आपके पास जो कोई भी किताब हो उस किताब से आप लोग इसका जितने भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं लगाइए। ठीक है बेटा, अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर, ए, स्टार्ट करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, तब तक आप लोग ये चैप्टर पूरा कंप्लीट कर लीजिए। Thank you for watching my video.